BA BSc BCom admission की बारी आ गई। जो भी इस बार इंटर में फर्स्ट या सेकेंड डिवीजन से पास किए हैं वो यहाँ पे अपना BA BSc BCom semester 1 में 2024-28 के अंतर्गत यहाँ पे एडमिशन करा सकते हैं। सभी University ने अपना अपना Date जारी कर दिया है। 15 अप्रैल से आपका एडमिशन जो है वो यहाँ पे बताई गई है। तो सभी University का अलग अलग Date है। जो भी इंटर पास छात्र छात्राएँ हैं स्नातक के लिए पहले सेमेस्टर के लिए नामांकन जो है वो यहाँ पे ऑनलाइन लिया जा रहा है और सभी University ने अपना नामांकन की तिथि जो है वो यहाँ पे जारी कर दी है। तो जानते हैं किस University में नामांकन की क्या तिथि है। बिहार के किसी University में आप एडमिशन लेने वाले हैं तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा। सभी University का Date जो है वो यहाँ पे आ गया है। किसी का कल है तो किसी का परसों है, किसी का 4 दिन बाद है। तो एक एक करके इसी वीडियो में सभी University का Date जारी करेंगे। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि 15 अप्रैल से भरे जाएंगे ऑनलाइन फॉर्म। तो किस University में 15 अप्रैल से भरा जाएगा, किसमें 20 अप्रैल से है, किसका 22 अप्रैल Date है, किसका 25 अप्रैल Date है, सबका अलग अलग Date है। तो यहाँ पे अगर आप इस बार इंटर पास किए हैं तो ये वीडियो ध्यान से देखिएगा, सारा डिटेल जानेंगे। साथ साथ कितना पैसा लग रहा है, रजिस्ट्रेशन में कितना लग रहा है, एडमिशन में कितना लगेगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, ऑनलाइन किस लिंक से करना है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में सिंगल वीडियो में दी जा रही है। इसलिए वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप नहीं किए, फटाफट शेयर कर दीजिए। चैनल पे पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे स्नातक की हर अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं, फटाफट तरीके से शेयर कर दें आप लोग। तो ये जो एडमिशन चलेगा वो 15 अप्रैल से 15 मई तक जो है वो आपका ऑनलाइन नामांकन यानी कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो करवाया जाएगा। उसके बाद जो है मेरिट लिस्ट आएगा। मेरिट लिस्ट कितना चरण में आता है तो 3 चरण में आपका मेरिट लिस्ट आता है। पहले फर्स्ट मेरिट लिस्ट आएगा, उसके बाद सेकंड मेरिट लिस्ट, उसके बाद थर्ड मेरिट लिस्ट। ये आपका मार्क्स बेसिस पे आपका मेरिट लिस्ट आता है, यानी इंटर में फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी आपका डिवीजन है, जो आप कॉलेज चुनते हैं उसके अनुसार जो है वो आपका मेरिट लिस्ट आती आता है। ठीक है, इसमें इंटर पास सभी छात्र छात्राएं जो है वो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाएंगे। उसके बाद जिनका नाम आएगा उनको कॉलेज में जाकर एडमिशन जो है वो कराना होगा। अब यहाँ पे हम बात कर लें कि किस University में 15 अप्रैल से शुरू है और बाकी सभी University का अलग अलग क्या Date रखा गया है, ताकि छात्र जो है बिना टेंशन के आसानी से अपने अपने University में एडमिशन करा रखें करा लें। तो यहाँ पे पूरी जानकारी ध्यान से समझिएगा, सभी कुछ यहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सभी University की जानकारी के लिए मैं सीधे आपको Bihar notices dot in पे लेकर जा रहा हूँ, जहाँ से आपको सभी University का Date बताएंगे, कितना पैसा लगेगा, सब कुछ जानेंगे। तो एडमिशन लेने के लिए सीधे 3 डॉट पे यहाँ पे क्लिक कर लेना है, पूरी जानकारी यहाँ पे समझिएगा। ठीक है, सभी University का Date जारी कर दिया गया है। सीधे Graduation एडमिशन पे आपको यहाँ पे लेके हम लोग चल रहे हैं।
अब यहाँ से देखेंगे किस University में क्या डेट रखा गया है और कहाँ जो है वो आपका 15 अप्रैल से एडमिशन जो है वो यहाँ पे शुरू है। तो एक एक करके सभी University का मैं यहाँ पे बताने जा रहा हूँ। पहले ये जान लीजिए, अगर आप स्नातक में एडमिशन लेने जा रहे हैं तो यहाँ पे कुछ योग्यता जो है वो आपके पास होनी चाहिए। सबसे पहले बारहवीं पास तो होनी चाहिए, लेकिन बारहवीं पास में किसी एक विषय में आपको 45% मार्क्स होने चाहिए। भले ही आपका 33% मार्क्स हो या 40% मार्क्स हो, लेकिन जिस सब्जेक्ट को ऑनर्स पेपर बनाना चाहते हैं उसमें 45% मार्क्स होने चाहिए, तो ही आप उसे ऑनर्स पेपर बना सकते हैं, नहीं तो आपका स्नातक में एडमिशन नहीं हो पाएगा। ठीक है, इस बात को यहाँ पे समझ गए। अब सभी University का आपको डेट बता देते हैं, उसके साथ साथ जो है डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे जो बताए गए हैं वो डॉक्यूमेंट्स, ये जो डॉक्यूमेंट्स है ये आपको जो है वो एडमिशन टाइम लगेगा, यानी मेरिट लिस्ट जारी होने के बाद जब एडमिशन लेने जाएंगे कॉलेज में तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगे जाएंगे। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप लोग रेडी रखिएगा। अभी जो है एडमिशन, अभी जो रजिस्ट्रेशन होगा उसके लिए सिर्फ अगर आप बिहार बोर्ड के ही स्टूडेंट हैं, बिहार बोर्ड से इंटर किए हैं, तो केवल रोल कोड और रोल नंबर आप डालेंगे तो सारा डिटेल्स आपका ऑटोमेटिक वहाँ पे अपलोड होगा, बाकी फोटोग्राफ। ठीक है, अब देख लीजिए किस University में क्या डेट रखा गया है सभी University का यहाँ पे मैं बताने जा रहा हूँ, और सभी University का लिंक जो है वो यहीं पे आपका दिया गया है। ठीक है, अब यहाँ पे समझिएगा किस University में किस दिन से आपका जो है एडमिशन जो है वो यहाँ पे शुरू हो जाएगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे बात कर लूँ बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर मुजफ्फरपुर University, तो इसी में आपका जो है 15 अप्रैल से ऑनलाइन शुरू हो जाएगा। अगर आप 15 अप्रैल के बाद ये वीडियो देख रहे हैं तो ये लिंक एक्टिव हो चुका है, लिंक पे क्लिक करके यहीं पे आप रजिस्ट्रेशन करवा लेंगे। तो 15 अप्रैल से 15 मई तक आपका जो है ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन चलेगा बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर University में। मुंगेर University में जो है पहले से ही शुरू है आपका रजिस्ट्रेशन। ठीक है, तो अभी आप देख रहे हैं तो मुंगेर University में रजिस्ट्रेशन शुरू है, वहाँ आप एडमिशन करवा सकते हैं। वहाँ अब बात कर ले यहाँ पे purnea university कि पूर्णिया में एडमिशन कब होगा, तो पूर्णिया में जो एडमिशन की बात कर ले तो कोई कंफर्म डेट जारी नहीं किया गया है। आने वाले 7 दिनों में purnea university में जो रजिस्ट्रेशन है वो यहाँ पे शुरू कर दिया जाएगा। मधेपुरा की बात करें तो मधेपुरा में जो है वो अगले महीने मई में शुरू हो सकता है आपका रजिस्ट्रेशन। छपरा University की बात करें तो छपरा University जो है वो भी आपका जो है दो मई से दो मई से जो है वो आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे शुरू हो जाएगा। ध्यान से देखेंगे सभी University का इसी वीडियो में मैं बता रहा हूँ। आगे डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ फी भी बताऊंगा किस University में कितना फी लग रहा है। एक एवरेज फी की बात कर लें, ठीक है, एक एवरेज फी की बात करें रजिस्ट्रेशन का तो मान के चलिए एक हज़ार रुपये में रुपया जो है वो आपका करीब करीब सभी University में रजिस्ट्रेशन चार्ज लग रहा है। यानी अभी जो रजिस्ट्रेशन हो रहा है उसका एक हज़ार रुपया आपको लगेगा। बाद में एडमिशन फी जो है वो अलग से लगेगा जब आप कॉलेज में मेरिट लिस्ट में नाम आने पर एडमिशन कराने जाएंगे, डॉक्यूमेंट्स जाएंगे तब।
ठीक है, वीर कुंवर सिंह आरा University की बात करें तो वीर कुंवर सिंह आरा University जो है वो भी यहाँ पे 20 अप्रैल के आसपास जो है रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे शुरू कर देगा। magadh university, ठीक है, यहाँ पे जान गए 20 अप्रैल याद रखिएगा, स्किप अगर करके देखेंगे तो आपको नहीं दिखेगा, है ना, इसलिए बिना स्किप क्यों यहाँ पे ध्यान से देखिए, अपनी University का वेट कीजिए, है ना। 20 अप्रैल से यहाँ पे शुरू कर देगा। magadh university बोध गया की बात करें तो magadh university ने अभी तक कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, तो आपको वेट करना होगा। जैसे ही इसका कोई नोटिफिकेशन जारी होगा आपको अपडेट दे दिया जाएगा। ऐसे उम्मीद लगाइए कि आपको मई के स्टार्टिंग में यह magadh university जो है वो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन शुरू कर सकता है। अब यहाँ पे हम बात कर लें ललित नारायण दरभंगा और तिलका मांझी भागलपुर University का, तो ललित नारायण दरभंगा की बात कर ले तो ये 18 अप्रैल से आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पे शुरू करने जा रहा है। सर्वर पे इसका काम चल रहा है, 18 अप्रैल से इसका सर्वर जो है वो चालू हो जाएगा, वो आपका रजिस्ट्रेशन जो है वो 18 अप्रैल से शुरू कर देगी। वहीं भागलपुर University का भी सर्वर अपडेट हो रहा है और ये आपका 20 अप्रैल तक जो है वो रजिस्ट्रेशन शुरू करेगा। ऐसे 18 अप्रैल तक का ही डेट था, लेकिन 20 अप्रैल कर दिया गया है। 20 अप्रैल से रजिस्ट्रेशन जो है भागलपुर University जो है वो यहाँ पे शुरू करेगी। वहीं पे बात कर लें यहाँ पे patliputra university में, तो patliputra university में 2 मई से आखिर डेट जो है वो यहाँ पे रखा गया है। फिलहाल 2 मई का डेट है कि 2 मई से आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन patliputra university में शुरू कर दिया जाएगा। ठीक है, patna university की बात करें तो patna university में आपका एग्ज़ाम होता है, एंट्रेंस एग्ज़ाम, जो कि patna university के ऑफिशियल वेबसाइट पे लिंक पे क्लिक करके आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, उसके बाद एग्ज़ाम देंगे, एग्ज़ाम के बाद आपका मेरिट बनेगा। ठीक है, patna university को छोड़कर किसी भी University में आपका एंट्रेंस एग्ज़ाम नहीं होता है। तो ये तो यहाँ पे डेट जान गए कि इस डेट में आपका जो है आपको रजिस्ट्रेशन करवा लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए जो सामने जो लिंक है, इस लिंक पे क्लिक करके अपनी अपनी University के अनुसार जो है वो आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करवाएंगे और उसके बाद जो है एडमिशन यहाँ पे करवा लेंगे। जो डॉक्यूमेंट्स बताए गए हैं वो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे आप लोग रेडी रखिएगा। फी आपको बता दिया गया है कि 1000 का फी जो है वो सभी University के लिए करीब करीब 1000 का फी जो है वो यहाँ पे रखा गया है। ठीक है, तो आप लोग जब एडमिशन करवाएं तो जो वहाँ पे कॉलेज चुने वहाँ पे ध्यान से कॉलेज चुनिएगा अपने मार्क्स के अनुसार। ऐसा ना हो कि आपका नंबर हो 50%, आप ऐसा कॉलेज चुन लें कि जहाँ का कट ऑफ 70% से कम रहता ही नहीं हो। तो ऐसे में क्या होगा, आपका पैसा 1000 रुपया जाएगा और मेरिट लिस्ट में आपका नाम ही नहीं आएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिए, कॉलेज चुनते समय वैसे कॉलेज का चुनाव करें जहां कट ऑफ कम जाता है तो ही आपका एडमिशन हो पाएगा, नहीं तो फिर दिक्कत हो जाएगा। ठीक है, जो भी अपडेट आएगी इस चैनल पे मिलती रहेगी। कमेंट करके जरूर बताइए आपके ट्वेल्थ में कितने परसेंट मार्क्स थे, कितना परसेंट मार्क्स ट्वेल्थ में था, और लिंक जो है सभी का डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो डायरेक्ट लिंक पे आकर अपना अपना डेट भी यहाँ पे देख सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video.